हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। संस्कृत की आज की क्लास में हम विसर्ग संधियाँ पढ़ेंगे। इससे पहले हमने स्वर संधियाँ और व्यंजन संधि कंप्लीट कर ली है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप चैनल पर जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विसर्ग संधि। विसर्ग संधि क्या होती है? जब विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन वर्ण आते हैं तो विसर्ग में जो विकार उत्पन्न होता है उसी को बोलते हैं विसर्ग संधि। आपके दो पद होते हैं, एक पूर्व पद और दूसरा उत्तर पद। पूर्व पद का जो अंत होगा वो किससे होगा? विसर्ग से। और जो उत्तर पद होगा उसके प्रारंभ में आपको स्वर या व्यंजन में से कोई भी मिल जाता है, वहाँ पर आपकी क्या हो जाती है? विसर्ग संधि हो जाती है। एग्जाम्पल से समझते हैं। मनः प्लस रथा। मनः आपका पूर्व पद है, मनः में अंत में आपको क्या देखने को मिल रही है? विसर्ग। ये विसर्ग क्या होगी? और जो दूसरा उत्तर पद है, उत्तर पद के प्रारंभ में क्या है? व्यंजन दिया है। उस व्यंजन की वजह से इस विसर्ग में क्या होगा? एक विकार उत्पन्न होगा, वही आपका क्या हो जाएगा? विसर्ग संधि। और ये जो मनः प्लस रथा मिलके बनेंगे क्या आपके? मनोरथा। कैसे बने इसको भी आगे देखेंगे। नेक्स्ट क्या है आपका? निह प्लस चलम। निह में क्या है? विसर्ग है। और अगला जो वर्ण है वो क्या है? व्यंजन है। इस निह का क्या हो जाएगा? शा हो जाता है और आपका शब्द बन जाता है निश्चलम। ये विसर्ग था यहाँ पर, इसलिए संधि कौन सी हो जाएगी? विसर्ग संधि। बहुत आसान है पहचानना। जब भी आपको पहचानना हो कि कौन सी संधि है तो पहले संधि का विच्छेद करो और पूर्व पद के अंत में अगर आपको स्वर मिलता है तो स्वर संधि, अगर आपको व्यंजन मिलता है तो व्यंजन संधि, और अगर आपको विसर्ग मिल रहा है तो कौन सी संधि हो जाएगी? विसर्ग संधि। किसके? पूर्व पद के अंत में। ठीक है, अंतिम वर्ण आपका स्वर तो स्वर संधि, व्यंजन तो व्यंजन संधि, विसर्ग तो विसर्ग संधि। विसर्ग संधि का आपका पहला जो प्रकार है वो है सत्व संधि। इसका सूत्र होता है विसर्जनीयस्य सह। विसर्जनीयस्य सह क्या कहता है कि पूर्व पद के अंत में आपका क्या होगा? विसर्ग होगा, और उसके बाद आपके क्या आएंगे? कोई भी व्यंजन या स्वर आपको मिल सकता है। तो ये जो विसर्ग होगा आपका, ये विसर्ग किसमें कन्वर्ट हो जाता है? सा में कन्वर्ट हो जाता है। अब आप वापस किस पे आओगे? इष्टुत्व और इष्टुत्व संधि पे। इष्टुत्व संधि क्या कहती थी? जब सा के बाद अगर आपको व्यंजन में चा वर्ग, चा वर्ग में यहाँ पर आपको सिर्फ चा और छा मिलेंगे, चा और छा आता है तो ये सा किस में कन्वर्ट हो जाएगा आपका? तालव्य शा में। ये कहा था इष्टुत्व संधि ने, ठीक है, ये वहीं से लग जाएगा। और फिर अगर इसके बाद टा और ठा यानी कि टा वर्ग अगर आपका आ रहा होगा तो ये सा किस में बदल जाता है? मूर्धन्य सा में। सबसे पहले क्या बदलेगा? विसर्ग आपकी किस में बदल जाती है? सा में, यानी कि दंती सा में। उसके बाद आपका ये वाला रूल लगता है। लेकिन इतना सा पढ़ने के से अच्छा है कि हम इसको शॉर्ट में समझ लेते हैं। शॉर्ट में कैसे समझेंगे? पहला प्रकार है आपका विसर्ग के बाद अगर आपके चा और छा आते हैं तो विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाता है? शा हो जाएगा। ठीक है, ये रहा आपका विसर्ग। विसर्ग के बाद आपको चा और छा देखने को मिलेंगे, तो जो आपका विसर्ग है वो सीधे सीधे किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? शा में। ठीक है, ये डायरेक्ट नहीं है, इनडायरेक्ट कन्वर्ट है। पहले क्या आपका बनता है? पहले ये बदलता है दंती सा में, ठीक है, और इस चा की वजह से दंती सा बदल जाता है आपका तालव्य शा में। ये आपको ध्यान रखना है। आप सिर्फ इतना ध्यान रखो कि जब भी विसर्ग आती है इसके बाद चा और छा अगर आपके आ रहे हैं तो आपका जो दंती सा, सॉरी विसर्ग होगा वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा? तालव्य शा में कन्वर्ट हो जाएगा। पहला है आपका रामः प्लस चलती, तो रामः में अंत में विसर्ग है, ये विसर्ग, और इसके बाद आ रहा है चा, तो ये विसर्ग किसमें बदल जाएगी? शा में। क्या बन जाएगा? रामश चलती। ठीक है, नेक्स्ट क्या है आपका? गह प्लस चरती, तो गह आगे क्या आ रहा है? चा आ रहा है, ये विसर्ग किसमें बदल जाएगी? शा में, तो क्या बन जाएगा? गौ चरती, गौश चरती। नेक्स्ट क्या है आपका? हरि प्लस चंद्रहा, हरि में क्या आ रहा है? अंत में विसर्ग आ रहा है, और अगला पद क्या है आपका? उसका प्रथम वर्ण चा है, तो हरि जो विसर्ग है किसमें बदलेगी? शा में। क्या बन जाएगा? हरिश्चंद्रहा। नेक्स्ट क्या है? निह प्लस चयः, निह का जो है विसर्ग आ रहा है निह में अंत में, और आगे क्या है? चा है, विसर्ग किसमें बदलेगी? शा में। क्या बन जाएगा? निश्चय। उम्मीद करती हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। पहला क्या बनेगा? रामश्चलति, गौश्चरति, हरिश्चंद्रा और निश्चय। नेक्स्ट है आपका विसर्ग के बाद टा और ठा आने पर विसर्ग किसमें बदल जाता है? सा में। ये मैंने डायरेक्ट सीधे लिख दिया, आपको वो कॉन्सेप्ट ज़्यादा दिमाग में रखने की ज़रूरत नहीं। विसर्ग आ रहा है उसके बाद टा और ठा मिल रहा है तो सीधे किसमें? मूर्धन्य सा में उसको बदल दीजिए। जैसे क्या है? धनु प्लस धनु प्लस टंकारा, टा मिल गया और यहाँ विसर्ग किसमें बदल जाएगा? मूर्धन्य सा में। क्या बन जाएगा? धनुष टंकार। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? रामः प्लस टीकते, तो क्या बन जाएगा? रामस टीकते। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे रामस टीक में टीकते में तो स्वर वो व्यंजन संधि भी होती है, विसर्ग संधि भी, दोनों संधियां इसमें होती हैं। ठीक है, क्योंकि विसर्ग किसमें बदल रहा है? सा में, और फिर वो बाद में आपका व्यंजन में आ जाता है। नेक्स्ट है आपकी विसर्ग संधि में, जिसमें क्या है कि आपको ता और था मिलेगा और उस ता और था के बाद में आपका सॉरी विसर्ग के बाद में ता था आ जाए तो आपका क्या बन जाता है? दंती सा में कन्वर्ट हो जाता है। या फिर विसर्ग के बाद में आपको कोई भी व्यंजन मिल जाए चा छा और टा ठा को छोड़कर, तब भी ये विसर्ग किसमें कन्वर्ट होता है? दंती सा में ही बदलता है। तो पहला है आपका नमः प्लस ते, क्या बन जाएगा? नमस्ते। नेक्स्ट क्या है? मनः प्लस तापः, विसर्ग है और आगे ता है, क्या हो जाएगा? मनस्तापः। नेक्स्ट क्या है? हरि प्लस त्रातः, क्या हो जाएगा? हरिस्त्राता। ठीक है, ऐसे ही एक और आपके सामने मैं बताती हूँ। नमः प्लस कारः, नमः प्लस कार, नमः प्लस कार, नमस्कार, ठीक है, इस तरीके से ये बनते हैं। तो इनको ध्यान रखिए। तीन आपको बताए हैं मैंने प्रकार, मतलब तीन नियम करके आपको लिखा दिए हैं विसर्जनीय से सा में, तो इन तीनों को याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपकी उत्व संधि, जिसका सूत्र क्या होता है आपका? अतोरोर प्लुतात प्लुते, अतोरोर प्लुतात प्लुते। अब ये सूत्र क्या कहता है आपका, इसमें भी दो प्रकार से आएंगे। विसर्ग के बाद अगर आ आता है तो विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाता है और आ के स्थान पर अवग्रह आ जाता है, यानी कि कुल मिला के आपका विसर्ग के बाद अगर आ आ रहा है तो ये दोनों बदल जाएंगे किसमें, ओ की मात्रा और अवग्रह आ में। ठीक है, ये है आपका पहला प्रकार। दूसरा क्या है, अगर विसर्ग के बाद में कोई भी व्यंजन आए, कोई भी व्यंजन होता है तो क्या होगा आपका, विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाता है। ठीक है, चलिए अब इसको करते हैं। पहला है आपके सामने मनः प्लस बलः, विसर्ग आ रही है, विसर्ग के बाद में क्या आ रहा है, बा आ रहा है, यानी कि व्यंजन, तो क्या बन जाएगा, मनोबलः। ठीक है, मनोबलः। नेक्स्ट क्या है, मनः प्लस रथः, विसर्ग, इसके बाद व्यंजन मिल रहा है तो क्या हो जाएगा, मनोरथः। ये आपको शुरू में बताया भी था। नेक्स्ट क्या है, सरह प्लस जा, रा, विसर्ग और जा यानी कि व्यंजन, क्या बन जाएगा, सरोजः। तपः प्लस बल, विसर्ग और आगे व्यंजन, क्या बन जाएगा, तपोबल। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, रामः प्लस अयम, विसर्ग के बाद क्या मिला, आ मिला, तो ये क्या होगा, विसर्ग बदलेगा ओ में, आ बदलेगा अवग्रह आ में, बाकी सेम वैसा का वैसे ही क्या बन जाएगा, रामो अयम। शिवः प्लस अर्च, शिवः प्लस अर्च, विसर्ग और आ मिल गया तो ये जो विसर्ग है किसमें, ओ में बदल जाएगी और आ बदल जाएगा अवग्रह आ में, क्या बन जाएगा, शिवो अर्च्यः। ठीक है, तो इस तरीके से आज आपकी सारी संधियां यानी कि विसर्ग संधि भी कंप्लीट हो चुकी है। इसका मतलब है आज आपकी सारी संधियां खत्म हो गई हैं। उम्मीद करती हूँ संधि टॉपिक आपका अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तीन प्रकार की संधियाँ, स्वर, व्यंजन और विसर्ग, साथ साथ इनके जितने भी मैंने प्रकार कराए वो सभी आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब जब आपके ये एग्ज़ाम होंगे तो उस टाइम पे रिवीजन में आपको ये फटाफट से जब मैं कराऊंगी तो आसानी से आप वहाँ पर समझते हुए चलेंगे। अब जो नेक्स्ट टॉपिक आपका है वो क्या है, समास। तो कल की क्लास में मैं आपको समास कराऊंगी, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है समास। इससे भी आपका एक प्रश्न D.El.Ed में एक प्रश्न आता है और टेट वगैरह में एक से दो प्रश्न आपके आराम से पूछे जाते हैं। समास विग्रह करने को भी आता है और समास पहचानने को भी आता है कि किस पद में कौन सा समास है। सेम संधियों के साथ भी होता है, जैसे मनोरथ लिख के दिया आपको तो मनोरथ में कौन सी संधि है, व्यंजन है, विसर्ग है, स्वर है, इस तरीके से भी क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो ये क्लास भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी आपके और एग्ज़ाम के लिए, तो इसको भी अच्छे से पढ़ा पढ़ाते हुए मैं चलूँगी और आपको तो समझ में भी आएगा।
तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye, take care.